नमस्कार, ek news 24 देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। एक बार फिर से धरती हिली है। जी हां, आपको बता दें कि बिहार में एक बार फिर से भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। अगर बात करें बिहार के जिले की तो Araria में सबसे पहले भूकंप का झटका महसूस किया गया है और यहां पर जो है चार दशमलव तीन तीव्रता मापी गई है। वहीं पूर्णिया में भी भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं, वहां पे अलग तीव्रता मापी गई है। तो जिस तरीके से अचानक से बताया जा रहा है, अगर समय की बात करें तो पांच बज के पैंतीस मिनट यानी कि सुबह में भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। जिस समय में आमतौर पे कहा जाता है कि लोग सोए रहते हैं सुबह सुबह में, उस समय भूकंप के झटके महसूस किए हैं। और जिस तरीके से धरती हिली, लोगों में एक बार फिर से खौफ पैदा हो गया कि कहीं ऐसा ना हो कि जिस तरीके से पिछली बार देखने को मिला था कि लगातार धरती हिल रही थी और लोगों का खाना पीना, चैन से सोना, सब कुछ आप कह सकते हैं कि दुश्वार हो गया था। लोग काफी चिंता में रहने लगे थे, अपने अपने घरों को छोड़कर जाके जो खाली मैदान थे वहां पे शिफ्ट होने लगे थे। एक डर का माहौल बन गया था। लेकिन इस बार ये जो धरती हिली है और बिहार में जो भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं, इससे कोई चिंता वाली बात नहीं है, कोई जान माल का नुकसान भी नहीं हुआ है। चलिए विस्तार पूर्वक बताते हैं कि पूरी खबर क्या है। बता दें कि सुबह सुबह Araria में धरती हिली, रिक्टर स्केल पर इसकी तीव्रता चार दशमलव तीन मापी गई। नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी के मुताबिक भूकंप के झटके बुधवार यानी कि 12 अप्रैल सुबह पांच बजकर पैंतीस मिनट पर महसूस किए गए। भूकंप से जान माल की क्षति नहीं हुई है। भूकंप का केंद्र धरती के 10 किलोमीटर अंदर था। Araria के अलावा भी कई अन्य जिलों में भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। वहीं बुधवार की सुबह पांच बजकर पैंतीस मिनट पर पूर्णिया में भूकंप के झटके महसूस किए गए। रिक्टर स्केल पर भूकंप की तीव्रता चार दशमलव आठ मापी गई है। भूकंप का केंद्र मैप में पूर्णिया के वन मनखी बाजार के आसपास का क्षेत्र दिखाया गया है। पूर्णिया में लोगों ने भूकंप के झटके महसूस किए। सुबह भूकंप आने की वजह से इसका बहुत ज्यादा पता भी नहीं चला, क्योंकि जाहिर सी बात है उस समय में लोग सोए रहते हैं। कुछ लोग घर से बाहर भी निकले थे। वहीं बांका के रजौन में भी भूकंप का झटका महसूस किया गया। यहाँ सुबह पांच बजकर इकतालीस मिनट पर धरती हिली और लोगों ने थोड़ा बहुत इसे महसूस किया। वहीं अगर बात करें तो पश्चिम बंगाल के सिलीगुड़ी में भूकंप के झटके भी महसूस किए गए हैं। यहाँ चार दशमलव तीन तीव्रता का भूकंप आया और एनसीएस यानी कि नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी ने एक ट्वीट में इसकी जानकारी दी है। भूकंप बुधवार को सुबह पांच बजकर पैंतीस मिनट पर आया है। नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी के मुताबिक भूकंप 10 किलोमीटर की गहराई में आया है।
ऐसे में आपके लिए ये जानना बेहद जरूरी है कि आखिर भूकंप आता कैसे है, इसके पीछे का कारण क्या है और क्यों अचानक से धरती हिलने लगती है। बता दें कि भूकंप के आने की मुख्य वजह धरती के अंदर प्लेटों का टकराना होता है। धरती के भीतर सात प्लेट्स होते हैं जो लगातार घूमती रहती है। जब ये प्लेट्स किसी जगह पर आपस में टकराती है तो वहां फॉल्ट लाइन जोन बन जाता है और सतह के कोने मुड़ जाते हैं। सतह के कोने मुड़ने की वजह से वहां दबाव बनता है और प्लेट्स टूटने लगती है। इस प्लेट्स के टूटने के अंदर की एनर्जी बाहर आने का रास्ता खोजती है, जिसकी वजह से धरती हिलने लगती है और हम इसे भूकंप मान लेते हैं। तो बता दें कि सुबह सुबह साढ़े पाँच के आसपास आप कह सकते हैं कि धरती हिली है और Bihar में भूकंप के झटके महसूस भी किए गए हैं। कुछ लोग तो घर से बाहर भी निकल गए, लेकिन कुछ लोगों को पता तक नहीं चला क्योंकि इसकी तीव्रता बहुत ज्यादा नहीं रही और जान माल की नुकसान भी नहीं हुई है। इस वीडियो में फिलहाल के इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए अपने ek news 24 के साथ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही हमें कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको हमारी खबर कैसी लगी।